सुप्रभात प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है आपकी हिंदी की कक्षा में। और आज हिंदी में हम करने वाले हैं एक नया अक्षर। आज मैम आपको जो अक्षर कराएंगी वो है अक्षर व। कौन सा अक्षर हम लोग करने वाले हैं? अक्षर व। तो आपको बेटा जो ये दिखाई दे रहा है, हम इसको बोलते हैं व, अक्षर व। अब मैम आपको बताएंगी कि व से कौन कौन से जो शब्दों के नाम शुरू होते हैं। व से संबंधित चित्र मैम आपको दिखाएंगे, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा कि व से कौन कौन से शब्द शुरू होते हैं। ओके, तो देखिए व से कौन कौन से जो है शब्द शुरू होते हैं। तो इन चित्रों को देखते हैं हम। ये देखो, पहला चित्र देखिए, व से वन। अब वन क्या होता है? जब बहुत सारे पेड़ एक साथ लगे होते हैं तो उनको हम बोलते हैं वन। ठीक है, व से वन। और व से वृक्ष भी होता है, व से वृक्ष भी होता है। ठीक है, जो पेड़ को हम लोग हिंदी में वृक्ष भी बोलते हैं। और व से वन। और देखो व से क्या होता है? बारिश। तो बारिश को हम वर्षा भी बोलते हैं, व से वर्षा। और देखो व से क्या होता है? व से वक, व से वक। और क्या होता है व से? व से वजन, वेट। ठीक है, जो वेट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? वजन। तो ये सारे शब्द हैं जो व से शुरू होते हैं। ठीक है, अब हम अपना बुक में वर्क करते हैं। व से संबंधित जो भी हमें पुस्तक कार्य दे रखा है हम लोग उसको कंटिन्यू करेंगे। तो page number one two one, okay, आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं बेटा। आपको देखना है कि इनमें से किस चित्र में व की आवाज़ आती है। जिस भी चित्र में व की आवाज़ आती है आपको क्या करना है, उसमें रंग भरना है और उसको अक्षर व से मिलाना मिलाना है। तो पहला चित्र देखते हैं, क्या है ये, बताइए बताइए बताइए। यस, वेरी गुड, इमली। पर इमली में तो ई की आवाज़ आती है, इसमें तो व की आवाज़ नहीं आई, तो हम इसमें रंग नहीं भरेंगे। आगे देखो, ये क्या है? Ice cream, very nice. Ice cream को और क्या बोलते हैं? कुल्फ़ी। क्या बोलते हैं? कुल्फ़ी। तो इसमें तो फ की, क की और ल की आवाज़ आई है, इसमें तो व की आवाज़ नहीं आई है ना, तो हम इसको व से नहीं मिलाएंगे। आगे देखो, नाव, न आव, नाव। तो इसमें व की आवाज़ आई, तो हम इसमें रंग भी भरेंगे और इसको अक्षर व से मिलाएंगे। नेक्स्ट देखो बेटा, क्या है ये? पाव, है ना, पाँव। तो इसमें व की आवाज़ आई, पैर, पैर को क्या बोलते हैं? पाँव। तो इसमें व की आवाज़ आई तो आप इसमें रंग भरेंगे और इसको अक्षर व से मिलाएंगे। आगे देखो, तलवार, क्या है ये? तलवार। तो इसमें देखो व की आवाज़ आई तो आप इसमें क्या करोगे? इसमें रंग भरोगे और इसको अक्षर व से मिलाओगे। तो कौन कौन से चित्र हैं जिसमें व की आवाज़ आई? तलवार, नाव और पाँव। ओके, नेक्स्ट, यहाँ पे आपको अक्षर व को लिखना है। जैसे मैम ने जब आपको अक्षर ब कराया था, बिल्कुल सेम आपको वैसे ही लिखना है इसको। एक बार मैम फिर से बता देते हैं। ये ध्यान रखना है कि हमें अपनी सेकंड लाइन से लिखना शुरू करना है और फोर्थ लाइन तक हमें अपने अक्षर को लिखना है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक सीधी रेखा बनाएंगे, स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे। ओके, then आपको क्या करना है, हाफ कर्व करना है, ठीक है, और ऊपर स्लीपिंग लाइन लगा देनी है। तो ये हमारा बन जाएगा अक्षर व। अक्षर ब में हमने क्या किया था, जस्ट हमने इसको बीच में से ऐसे स्लैंटिंग लाइन लगाई थी, क्रॉस किया था, लेकिन अक्षर व में हमें ये नहीं करना है। सीधा हमें एक स्टैंडिंग लाइन बनानी है, हाफ कर्व बनाना है और ऊपर स्लीपिंग लाइन करनी है। तो ये है, हम ऐसे बन जाएगा हमारा अक्षर व। ओके, नेक्स्ट पेज पर देखो आपको बेटा कुछ चित्र दे रखे हैं और आपको क्या करना है, इनके चित्रों को देखकर इनके नाम जो हैं उनको आपको लिखना है। देखो सबसे पहले क्या है, चावल। क्या है ये? चावल। च, च में हम लगाएंगे आ की मात्रा, चा, और व की आवाज़ आई तो हम इसमें लिखेंगे व, चावल। आगे देखो, ये अभी मैम ने आपको बताया था क्या है, तलवार। वेरी नाइस। त, ल, तो हम लिखेंगे यहाँ पे व, व मिसिंग है तो हमने लिखा व, आर, तलवार। आगे बताइए क्या है ये? यस, नाव। न, आ, व, नाव। आगे देखो ये क्या है, बताइए, सबने देखा है, सबकी किचन में है ये। मम्मा क्या बनाती है इसके ऊपर? रोटी बनाती है, तो इसको क्या कहते हैं? यस, तवा। त, अब क्या कौन सा अक्षर मिसिंग है इसमें? व, तो हम लिखेंगे व, त व आ, तवा। आगे देखो क्या है, पाँव। प आ व, पाँव। आगे देखो नेक्स्ट देखो क्या है, वर्षा। बारिश हो रही है ना, बारिश, बारिश को क्या बोलते हैं? वर्षा। व की आवाज़ आई तो हमने लिखा व, व र श आ, वर्षा। कुछ बुक में बेटा दीवार बनी हुई है, ठीक है, कुछ बुक्स में आपको दीवार का चित्र मिलेगा। मेरे पास जो है इसमें यहाँ बारिश का चित्र है, वर्षा का चित्र है। कुछ बच्चों के पास जो बुक है उसमें ऐसे एक दीवार बनी होगी, तो आपको उस शब्द को पूरा करना है। The, the में बड़ी ई की मात्रा दी, व आ, र, दीवार। ओके? तो जिसकी बुक में वर्षा है वो वर्षा लिखेंगे, जिसकी बुक में दीवार है वो दीवार लिखेंगे। तो ये है आज का हमारा हिंदी का वर्क, ठीक है, जिसमें हमने अक्षर व को सीखा है और उससे संबंधित कार्य को किया है। तो ये तीन पेज है जो आपको हिंदी की बुक में करने हैं, ठीक है, और सबको बहुत सुंदर राइटिंग में करना है और मैम को सेंड करना है। ओके बेटा, बाय बाय।